अब कोई यहाँ पे पप्पू मिर्धा आए हैं। हाँ जी पप्पू मिर्धा जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
सर कुछ डाउट था सर, अगर बता देते तो।
हम्म, पूछिए।
सर जो यूट्यूब वगैरह में जो Ram ke Vanshajों के बारे में जो दिखाया जाता है सर, तो वो वो क्या सच बताते हैं सर?
नहीं, Ram का कोई हिस्टोरिकल एविडेंस नहीं है। आप म्यूट कर लीजिए, प्रश्न आपका हो गया होगा तो। देखें, Ram का कोई हिस्टोरिकल एविडेंस नहीं है, Ram एक काल्पनिक पात्र है, तो उसकी वंशावली की जो भी बात करेगा ना वो सारा कल्पना हो जाएगा, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जिन लोगों को पाली प्राकृत पढ़ने तक नहीं आता था, जिन लोगों का सारे इंस्क्रिप्शन जो हैं चौदहवीं बारहवीं तेरहवीं सदी से पहले के सारा इंस्क्रिप्शन अंग्रेज पढ़ पढ़ के खोज खोज के बताया, उन लोगों को आपको लगता है कि उनको वंशावली याद होगा? एक गुप्त काल का वंशावली इनको नहीं पता था, मौर्य वंश की वंशावली इनको नहीं पता था, सब बुद्धिस्ट के सारी चीजों से निकाला गया है, इंस्क्रिप्शन पढ़ पढ़ के खोजा गया है, निकाला गया है, तो इन लोगों को वंशावली याद थी। अरे इन लोगों को तो ये नहीं याद था कि भारत में नालंदा विश्वविद्यालय नाम की कोई चीज थी, तक्षशिला तेल्हारा नाम की कोई चीज थी, इनको वंशावली याद होगी जी? बताइए, ब्राह्मणों ने अपने कितने अपने किताबों में नालंदा विश्वविद्यालय का जिक्र किया? आपको याद है पप्पू जी?
जी सर, उतना तो नहीं मालूम हमको।
बोलिए। उनके एक जगह भी उन्होंने जिक्र नहीं किया नालंदा का, न विक्रमशिला का जिक्र किया, क्योंकि जब उसका जिक्र करते हैं कि इसको किसने जलाया किसने किया तो इनकी पोल खुलती, तो सारा चीज गायब कर दिए। तो जिनको तेरहवीं सदी में बारहवीं सदी में भारत में क्या घटा वही नहीं पता है, जिनको यही नहीं पता है कि इंसान मुंह से कैसे पैदा हो सकता है, वो लिख रहा है कि ब्रह्मा ने मुंह से पैदा कर दिया ब्राह्मण को। बताइए, वो आपको लगता है कि उसको वंशावली याद होगी? हम्म? Ram को लिख रहा है कि Ram जो है खीर से पैदा हो गए। अब बताइए, Ram जो है खीर से पैदा हो गए, खीर खाने से पैदा हो गए, फिर बोल रहा है कि उनके पिताजी की उम्र साठ हजार साल थी। बताइए, साठ हजार साल कोई आदमी जीता है जी? बोलिए।
नहीं सर, नहीं सर।
अब Ram को बोल रहा है कि ग्यारह हजार साल शासन किए थे युद्ध कांड में, बाल कांड में। एक जगह लिखता है पांच हजार साल तक शासन किया, एक जगह लिखता है ग्यारह हजार साल। अब हम मान लेते हैं, ये बताइए कि पांच हजार साल भी मान लें तो Sindhughati सभ्यता की तो लिपि भाषा आज तक नहीं पढ़ी जा सकी है, तो कहाँ से वो पता लगा लिया त्रेता युग, द्वापर युग, आ, इतनी सारी वंशावली। हम्म?
जी सर।
जिसको हाथी नहीं पता है, हाथी का नाम नहीं पता है, वेद में एक जगह गज शब्द नहीं प्रयोग किया है, वेद में गज शब्द प्रयोग नहीं किया है, उसको नाम तक नहीं पता है। है, मृग हस्ती बोलता था, वो आपको वंशावली बता देगा। ये समझिए, जो आपको वंशावली का ढोंग कर रहा है वो दरअसल आपको धोखा दे रहा है। वो होता है ना फेंकना, फेंकूपन, ये बैठ के गपोड़ रहे हैं, एक गपोड़ रहा है कि अरे हमारे दादाजी ना मंगल ग्रह पे पहुंच जाते थे, तो एक बोल रहा है अरे तुम्हारे दादाजी पहुंचते थे, हम तो कल रात में सोए थे तो एक पैर ना मंगल ग्रह पे टांग के, एक चंद्रमा पे टांग के बैठ के सोए थे। फेंकूपन है ना, फेंकुआ है सब। भारत में तो आपको पता ही है, सब फेंकुआबाज हैं सब, काल्पनिक कथा कहानी वाले। तो ये चीज है यहाँ पे।
सर और एक चीज़ पूछना था सर।
हम्म, बोलिए।
सर जो हम लोग हिस्ट्री में पढ़े हैं सर कि Sindhughati सभ्यता में indra की पूजा होती थी और कुछ मूर्तियां भी मिली सर, उसमें शिव की मूर्ति वगैरह सर, तो कुछ उसी के लिए डाउट था सर। आप तो बता रहे थे कि hindu धर्म उतना पुराना नहीं है, तो फिर कैसे सर मूर्तियां वगैरह मिली Sindhughati सभ्यता में?
अच्छा एक बात बताइए, आप Sindhughati सभ्यता में आज तक कोई वहाँ की लिपि भाषा पढ़ सका है?
नहीं सर, नहीं सर।
बोलिए। नहीं पढ़ सका है, नहीं पढ़ सका है। अब मान लीजिए वहां पे कोई सील मिल गया, कोई भी सील मिल गया, तो उसका नाम तो उसको पता होगा ना जी, सील का नाम। जब लिपि भाषा नहीं पढ़ सका तो सील का नाम उसको कैसे पता चलेगा कि क्या है सील वहां पे। अब एक चीज देखिए, अब मैं आपको एक सबूत दिखाता हूँ, उसको जरा देखिए, तब आपको थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर होगा। ये Sindhughati सभ्यता का एक सील देखिए, आपको पढ़ा दिया indra का, आपको पता होना चाहिए कि indra जो है वो जातक कथाओं में indra आता है। ब्राह्मणिज्म ने अपनी किताबें बुद्धिज्म के विरोध में लिखी हैं, इसीलिए ब्राह्मणिज्म के जितने चरित्र आएंगे ना उस सब के सब पहले से बुद्धिज्म में ऑलरेडी मौजूद रहेंगे। अब ये देखिए, ये indusvelly सील है, ये हाथी का दिख रहा है आपको, है ना?
जी सर।
अब ये बताइए, ठीक है, अब ये जो सील आपको दिख रहा है, इस सील में ये ब्राह्मणों को अगर इनके समय वेद था, indra था, तो इसका तो नाम पता होना चाहिए, इसका नाम क्या है इस हाथी का, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए पता?
जी सर, जी। जी जी।
होना चाहिए ना। तो ये हमने उसका वेद खोला है, ये देखिए वेद। अब इस वेद में थोड़ा सा अच्छे से खोल देता हूँ, ये देखिए ऋग्वेद का आठवां मंडल है, 45 सूक्त का पांचवा नंबर मंत्र। नीचे देखिए अनुवाद में हाथी लिखा है, अब ऊपर संस्कृत लिखा है।
जी सर।
ये बता सकते हैं इसमें हाथी के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया है? ऊपर लिखा है प्रति त्वा सवसी वद विरापसो न योधि शतम यसते शतु त्वा माचके। अब इसमें से हाथी शब्द क्या होता है? हाथी के लिए तो संस्कृत में गज होना चाहिए ना, क्यों?
हाँ सर जी, सही बोले। जी सर, सही बोले।
या ह-, तो गज होना चाहिए, क्योंकि हम क्या कहते हैं, गणेश कहते हैं, गजानन कहते हैं, यही सब कहते हैं ना गणेश को, हाथी है सर उनका। अब बताइए कि हाथी के लिए तो यहाँ पे उसको नाम ही नहीं पता है हाथी का। अच्छा चलिए, ये तो हमने एक दिखाया, कुछ और दिखाते हैं सैंपल। ये ऋग्वेद का पहला मंडल का 64 सूक्त का 7 नंबर मंत्र, इसमें भी अनुवाद में हाथी लिखा है, ठीक है।
जी सर, जी।
अच्छा अब ये बताइए कि इसका संस्कृत पढ़िएगा तो यहाँ लिखा है दूसरा लाइन ऊपर से, मृगा इव हस्तिना।
जी।
मृगा मतलब जानवर, मृग मतलब जानवर होता है।
मृगा मतलब हिरन ना सर?
हाँ, नहीं नहीं, मृग मतलब हिरन भी होता है, लेकिन यहाँ पे हिरन का नहीं मतलब है, यहाँ पे मृग मतलब जानवर है। तो मृगा इव हस्तिनः यानी कि हाथ वाला जानवर, समझ रहे हैं? इसका क्या मतलब हुआ?
सर समझ
हाथ वाला जानवर, मृगा इव हस्तिना। मृग जो शब्द होता है ना, कुछ लोग मतलब मृग मतलब हिरन ही प्रयोग किया जाता है, लेकिन एक मृग मतलब जानवर भी होता है।
जी।
यहाँ पे मृग का क्या मतलब है? मृगा इव हस्तिनः, तो यानी हाथ वाला, हस्तिन मतलब हाथ वाला जानवर। तो ये यहाँ पे लिखा है ना, इसीलिए तुम सूंड वाले हाथी।
जी सर।
ये हाथी किसके लिए प्रयोग कर रहा है? मृगा के लिए। और सूंड मतलब हस्तिना, हाथ वाला जानवर।
जी।
अब बताइए उसको नाम ही नहीं पता है। अभी एक आपको मंत्र दिखाया, उसमें आपको लिखा था, वहां नहीं लिखा था मृगा हस्तिना। किसी भी शब्द को हाथी बोल दे रहा है, यहाँ पे बोल रहा है हाथ वाला जानवर। ये बताइए आप डायनासोर को कहेंगे कि पूंछ वाला छिपकली?
नहीं सर।
आप छिपकली भी तो ऐसे ही ना दिखती है भाई, आप तो कह देंगे कि बड़ा वाला छिपकली, बड़ा वाला छिपकल्ला, कहेंगे कि नहीं कहेंगे?
नहीं, नहीं बोलेंगे सर।
क्योंकि आपको नाम पता है दरअसल, क्योंकि आप फिल्म देख चुके हैं, आपको पढ़ाया जा चुका है, आप उसका नाम जान चुके हैं कि नहीं ये प्राणी का नाम जो है डायनासोर है। सब लोग डायनासोर कहते हैं, हम भी डायनासोर कहते हैं। तो अब एक बात बताइए, अभी मैंने सील दिखाया indusvalley civilisation में हाथी का, यानी कि हाथी तो पहले से थी भारत में, थी ना, लेकिन इसको ही नाम नहीं पता है हाथी का।
जी।
कभी कह रहा है कि हाथ वाला जानवर, उसको लग रहा है कि कौन सा जानवर है जिसका हाथ है। आपको नहीं लग रहा है कि वो कभी हाथी देखा ही नहीं था? ये जब वेद लिख रहा था उसको पता ही नहीं था ये हाथ वाला कौन जानवर है।
जी सर।
अच्छा, और देख लीजिए, हो सकता है कि आपको लग रहा होगा कि कहीं और जगह लिखा हो, तो मैं सैंपल दिखा देता हूँ। ये देखिए, ऋग्वेद का पहले मंडल का सेवन सूक्त का चार नंबर, इसमें भी नीचे अनुवाद में प्रयोग किया है गज। देख लीजिए, गज अनुवाद में गज है, लेकिन मूल मंत्र में कहीं गज शब्द है? देखिए, indra वाजेशु नोअ सहस्त्र प्रधनेशु च उग्र उग्रा भीरुति भी, लेकिन कहीं यहाँ पे गज शब्द, हाथी शब्द, मृगा व हस्ती दिखा आपको? नहीं दिखा ना?
जी सर।
नहीं दिखा आपको। लेकिन यहाँ पे क्या प्रयोग किया, जो हजारों, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, सहस्त्र प्रधनेशु, सहस्त्र मतलब हजार होता है, तो जो हजारों गजों, यहाँ क्या लिखा है, सहस्त्र प्रधनेशु। अब प्रधनेशु का शब्द प्रयोग किया गज के लिए, हाथी के लिए। अब बताइए उसको नाम ही नहीं पता है इसका स्पेशल नाम, हर जगह अलग अलग नाम प्रयोग कर रहा है, ऐसा क्यों? जैसे आपने कहीं देख लिया, कहोगे अरे ये ना छिपकल्ला है, कहीं कहोगे नहीं नहीं ये ना छिपकी, बड़ा वाला छिपकली है, ये पूंछ वाला कोई सरीसृप है। आप तरह तरह के नाम तभी प्रयोग करते हो जब आप उस सिविलाइजेशन के हो नहीं, आपके लिए वो अजूबा चीज है, आपके लिए वो कोई नायाब चीज है, समझ रहे हैं ना? मतलब ऐसी चीज है जिसका आप नाम नहीं जानते।
जी सर।
तो इनके किताबों से आप इस चीज का आपको पता चल जाएगा ये किताब लिखने वाला भारत का था नहीं, इसको कुछ आइडिया ही नहीं है। और देखिए ऋग्वेद का पहले मंडल का 38 नंबर सूक्त का 3 नंबर मंत्र, अनुवाद में फिर से गज शब्द, लेकिन मूल जो मंत्र है उसमें कहीं पे प्रयोग किया है गज। देख लीजिए, क्व वह शुमना नव्यांसी मरुतः क्व शुइता कयु अविश्वानी शोभगा। यहाँ पे भी हाथी, हस्ती, मृगा वही हस्ती, गज कहीं नहीं प्रयोग है, लेकिन अनुवाद में गज आ गया। इस यानी उसको नाम ही नहीं पता है हाथी या गज को कहते हैं। ये देखिए ऋग्वेद के चौथा मंडल, फोर्थ मंडल का 16 सूक्त का 14 नंबर श्लोक। अब यहाँ पे संस्कृत में मृगो न हस्ती प्रयोग किया, ध्यान से देखिएगा क्या प्रयोग किया, मृगो न हस्ती, यानी कि मृग यानी जानवर, हस्ती हाथ वाला जानवर फिर से।
जी।
और हिंदी अनुवाद में तुम हाथी के समान। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा, हाथी के समान, यहाँ नहीं लिखा कि सूंड वाला हाथी, क्या लिखा, हाथी, यानी सिर्फ हाथी का मतलब क्या है, मृगो न हस्ती, यानी कि हाथ वाला जानवर। यानी कि पूरे ऋग्वेद का हमने एक एक मंत्र खोल खोल के खींच खींच के निकाल के देखा है, उसको पता ही नहीं है कहीं पे। या इवन मनुस्मृति, ये देख लीजिए, मनुस्मृति में यहाँ पे प्रयोग किया है जिसका गण, जिसका गणेश मुखिया विनायक है, और इसमें मूल श्लोक में भी कहीं पे गज शब्द प्रयोग नहीं किया है। मूल श्लोक में वृषल वृत्तिश्च गणाना प्रयोग किया। मनुस्मृति के और श्लोक देखिए, ये देखिए, ये हस्तिन मतलब सूंड वाला ये डिक्शनरी है। ये देखिए मनुस्मृति में यहाँ पे हस्ती को प्रयोग किया, हिंदी अनुवाद हाथी, चैप्टर 3 का 162 में। यानी कि इनका चाहे मनुस्मृति हो या फिर ऋग्वेद हो, कहीं भी इनको हाथी जो है गज शब्द इनको नहीं पता है। लेकिन ये मैं क्यों दिखा रहा हूं आपको, ये इसलिए दिखा रहा हूं, आपको पता चलना चाहिए कि भारत का इतिहास जो है इनका नहीं है। ये देखिए, ये मनुस्मृति चैप्टर 9 का 96, यहाँ भी अनुवाद में गज है, लेकिन मूल श्लोक में गज नहीं है, हस्तिन है, यानी हाथ वाला जानवर, हस्तिन हाथ वाला जानवर, ये हस्तिन बोलते थे, हाथ वाला जानवर, इनको पता ही नहीं था।
जी।
तो अब ये क्यों मैं दिखा रहा हूं, ये देखिए मैं क्यों दिखा रहा हूं, इसका मूल बताता हूं ये कहां से आता है। अब ये देखिए, ये, ये सील दिख रहा है आपको, इस सील का नाम क्या है, गजलक्ष्मी, ठीक है।
जी सर।
और ईसा से 200, हाँ ईसा से 200 साल पुराना सील है ये।
गजलक्ष्मी। जी सर। जी सर।
अब बताइए ईसा से 200 साल पुराना बुद्धिस्ट के जो भरहुत स्तूप है वहां पे आपको मिल रहा है गज लक्ष्मी, जहां हाथी मिल रहे हैं, नाम भी इनका गज है, लेकिन ब्राह्मण के न मनुस्मृति में गज नाम मिल रहा है, न ऋग्वेद में मिल रहा है, और जबकि वो दोनों किताब तो मुगल शासन काल में लिखे गए हैं।
जी।
यानी कि उनका भारत के सभ्यता संस्कृति से कुछ लेना देना है ही नहीं, ना उनको यहाँ की शब्दावलियां पता है। गज शब्द पाली का है, अब बाद में संस्कृत में उन्होंने एडॉप्ट किया है, जैसे हमने कागज शब्द एडॉप्ट किया है अरबियों से, उसी तरह से इन्होंने बाद में गज को एडॉप्ट किया।
जी।
यानी यहाँ की सभ्यता पहले से पुरानी थी, बुद्धिस्ट की सभ्यता पहले से पुरानी थी, और इनका संस्कृत बाद में खड़ा हुआ है।
जी सर, समझ गया सर।
हाँ, अब बोलिए और कोई डाउट हो तो।
सर ठीक है सर, थैंक यू।
हाँ, ओके ओके।